सब्सक्राइब करें टेक्निकल अमित यूट्यूब चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को हमारे नेटेस्ट टेक्नोलीजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो अगर ईक के मन में यह सवाल चेहां और आप कहीं न कहीं है को भडिया माइक्रूफोन लूं बट कौन सा लूं आपके मन में चल रहा है कि 500 का लूँ, 2000 का लूँ, 3000 का लूँ, 4000 का लूँ, तो आपके इस बजट को रखते हुए, दोस्तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, कि 500 से लेके 10,000 की रेंज में जो best microphone आते हैं, वो कौन-कौन से हैं, मैं different different categories दोस्तो आज इस वीडियो में लेके आया ह बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आपका अपने इस YouTube चैनल पर, सो चली दोस्तों, बेना समय गवाए, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, दोस्तों, आगे बनने से पहले, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कि इस वीडियो में मैंने लेपल माइक्रोफोर्म्स के बारे में नहीं बताया है, क्योंकि मेरा उनके साथ कोई भी experience नहीं रहा है, मैंने ना इमको कभी use किया है, तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको लेपल माइक के बारे में नहीं बताने वाला हूँ, आप अगर चाहते हो कि मैं ऐसी कोई वीडियो लेकी आऊ, तो comment box में comment कर देना, मैं जरूर से जरूर इस टोफिक पे भी जो वीडियो बनाऊँगा, इस वीडियो में दोस्तों आपको सिरुफ और सिरुफ बताऊंगा दोस्तों जो USB माइक्रोफोन होते हैं, एस वेल एस दोस्तों जो शोटगन माइक्रोफोन होते हैं, यो USB माइक्रोफोन होते हैं, दोस्तों वो जो इंडोर माइक्रोफोन होते हैं, उनको आप अपने घर के अंदर बैट के यूज कर स और वो आउफडॉर होते हैं आउटॉरक्ष थ रिके सा भूद हैं सबसे पहले दोस्तों जिए माइक्रो थाहा है ठीके अाप फिर से सर्क्रेट,चीयोंशनली बात कर दोस्तों आपने को 1,000 थाहा था भी से कर रह कुछी सर्क दोस्तों है आइबाल रोकी हेडसेट, विद माइक, दोस्तों यह जो है एक हेडसेट है, जो माइक के साथ आता है, बात करो दोस्तों इसकी प्राइस की, तो दोस्तों यह आपको मिल जाता है, तकरीबन 400-500 की रेंग में, और आपको बता दो कि हर माइक्रोफोन का जो बाई लिंक हुआ ब आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा, कोशिच कीजिए कि आप उन लिंक से बाई करें, ताकि चैनल को थोड़ी हेल्प हो जाए, अब दोस्तों मैं बात करूँ आइबल रोकी हेडसेट की, तो दोस्तों मैं अपनी हर वीडियो इसी के साथ शूट करता हूँ, यह दोस्तों कंपेटिवल है, डियजलर के साथ, स्मार्टफोन के साथ, अपने PC, लैप्टोप, चाहे वो मैं का चाहे वो विंडो है, हर एक सिस्टम को दोस्तों जहाँ वो सपोर्ट करता है, अगर आपके मन में यह सवाल चल रहा है कि, एक जार तक मैं कौन सा बढ़िया म 800 , जोस्तों, यह जनरिक का मैक्रोफोन और काफी अच्छे प्रोडेक्ट होते हैं जनरिक के और आपको बता दूँ, यह मैक्रोफोन के बारे में यह कंडेंसर मैक्रोफोन है, और एक इंडोर मैक्रोफोन है, जिसका यूज आप घर बैट के मतलब अपने PC के साथ, अब दोस कि दो हजार की रेंज में अगर आप एक बढ़िया कंडेंसर माइक लेने की सोच रहे हो तो अभी के अभी इसको भाय कर लें लिंक आपको इसका डिस्कुशन बोक्स में मिलने वाला है अगर आगे बढ़े दोस्तों मैं बात करूं यहां पे 3000 की रेंज में तो 3000 की रेंज में मुझे कोई भी बढ़िया माइक्रोफोन यहां पे नहीं लगा है बट अगर आपका महां पर थोड़ा सा बज़ित उपर जाता है 4000 तो दोस्तो 4000 में आपको मिल सकता है ब्ल्यू स्नोबा अब दोस्तों महां बात करूं स्नोबाल के बारे में तो काफी जादा मशूर है और हो सकता है आपने भी स्नोबाल के बारे में सुना हो काफी बड़े-बड़े यूटूबर से स्नोबाल का यूज करते हैं बात करूं स्नोबाल के दोस्तों यह एक USB माइक्रोफोन है और एक बात करूं तो आँखे बंद करके आपका यहां पे बजट बन रहा है चार जार तर और आप एक इंडूर माइक्रोफोन लेने की सोच रहे हो तो यह माइक्रोफोन है Blue Snowball इसे बढ़िया microphone आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाला है अब अगर दोस्तों आगे भूड़ू और बात करूँ दोस्तों 5000 की range तक ये तो था 4000 की range तक अगर बात करूँ 5000 की range तक तक तो दोस्तों वहाँ पे आपको तकरीबन 5000 की range मिल जाता है road video microphone तो ये एक outdoor mic है और बात करूँ दोस्तों इसकी quality की तो एकदम बढ़िया quality एकदम awesome quality है अगर आप सोच रहे हो कि मैं अपने DSLR के लिए एक बढ़िया outdoor mic या indoor mic या इसको use कर सकते हो बट अगर आप सोच रहे हो कि DSLR के लिए लेना है आपने अगर DSLR के लिए लेना है ना तो ये बहुत ही बढ़िया microphone और advantage इसका ये है कि इसके साथ आपको inbuilt जो है दोस्तों वो शोकॉन मिल जाता है जी हां दोस्तों inbuilt शोकॉन मिलेगा indoor भी उसकर पाओगे outdoor भी उसकर पाओगे इसकी range की बात करूँ प्राइस की तो तकरीबन 4880 रुपे में दोस्तों ये अभी आपको Amazon पे मिल रहा है लिंक आपको इसको description box में मिल जाएगा अब दोस्तों अगर आपका budget इससे भी उपर जाता है अगर आपका budget 5000 की range से भी उपर जा रहा है तो यहाँ पे आपको इस video के last microphone में जो दोस्तों वो ही recommend करता हूँ चाहे जो भी हो जाए इसके सिवा दोस्तों कोई भी microphone मत लेना अगर आप 10,000 तक खरच सकते हो अगर आप 10,000 तक पैसे खरच सकते हो तो यह जो microphone में आपको बताने वाला हूँ इससे इलावा कोई भी microphone मत लेना और मैं especially आपको recommend करता हूँ कि मैं भी बहुत जल्द अगर आप लोगों का इसी तरह मुझे प्यार मिलता रहा तो मैं यही microphone जो हो लेने वाला हूँ सो यह जो microphone है इसका नाम है Blue Yeti बात करो इसकी price की तो दोस्तो साथ से आठ हजार की रेंड में आपको मिल जाता है यह आपको साथ से आठ हजार की रेंड में मिल जाता है जो की आपको लेना पड़ेगा बात करो दोस्तों इस microphone के बार में तो आप इसका इंडोर में भी यूज कर सकते हैं और आउट्डोर में भी यूज कर सकते हैं अब इसके पीछे भी रीजन है क्योंकि दोस्तों यह microphone है यह compatible है DSLR में भी यह compatible है PC में भी चाहिए आपका विंडो है चाहिए आपका Mac है अब दोस्तों आपको बता दूं कि इस microphone में आपको different different moods मिल जाते हैं different different यहां पर आपको eco के volume के तरह तरह के मतलब बहुत ही जादा functions आपको यहां पर मिल जाते हैं और एक बड़ी बात यह plug and play microphone है इसको भी किसी तरह का कोई भी जो पावर है वो नहीं चाहिए अगर आप इसको PC में यूज करते हो बट अगर आप इसको DSLR में यूज करना चाहते तो आपको अपने laptop अपने PC की जो आपको यही बोलूगा कि जो पैसा होता है वो पेड़ पे तो लगता नहीं है हमारे माब आपको रोकी लेना चाहिए या आपको यटी लेना चाहिए वो आपके उपर डिपेंट करता है मेरा दोस्तो में मोटीविता की मैं आपको बताऊं कि 500-10,000 की रेंज में जो बैस माइक्रोफोन है वो कून से है जो कि मुझे लगता है कि मैंने बड़े ही अच्छे वे से जरूर कर देना मन में किसी तरह का कोई सवाल है या आप इस वीडियो सहमत नहीं हो या आप भी कोई राय रखना चाहते हूं या फिर मैंने कहीं पर कोई गलत बात वो लिए तो कमेंट बोक्स में कमेंट कर दीजिए as well as दोस्तों चैनल पर फर्स विजट और चैनल को सब्स भी